Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपको माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान के अंतर्गत punarbalan Kaushal के बारे में बताऊंगा। इसको इंग्लिश में रीइंफोर्समेंट स्किल भी कहते हैं। अगर आप बी एड या बी टी सी कर रहे हैं और माइक्रो टीचिंग की फाइल बना रहे हैं तो फाइल बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने विद्यालय का नाम लिखते हैं। जैसे मैं अपने विद्यालय का नाम लिखा हूँ। उसके बाद आप छात्र अध्यापक हैं तो छात्र अध्यापक का नाम, अगर छात्र अध्यापिका हैं तो छात्र अध्यापिका का नाम लिखते हैं। उसके बाद हम दिनांक, कक्षा वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि के लिए एक ओवरव्यू खाका खींचते हैं। इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी इसी तरह से लिखना रहता है। इसको कहीं कहीं दूसरी तरह से भी लिखा जाता है। आपके यहाँ जिस प्रकार से भी लिखा जाए उस प्रकार से आप इसको लिख सकते हैं। आज हम यहाँ पे भूगोल विषय के लिए लेसन प्लान लेकर आए हैं, जिसका प्रकरण है सौरमंडल। कौशल के घटक। punarbalan Kaushal के आठ घटक होते हैं। इन्हीं घटकों को ध्यान में रखते हुए ही हम लेसन प्लान तैयार करते हैं। इसमें क्या होता है, जब बच्चे किसी क्वेश्चन का सही उत्तर देते हैं तब उनको रीइंफोर्समेंट प्रदान करते हैं, जैसे अच्छा, बहुत अच्छा, शाबाश आदि शब्दों का प्रयोग करके, और अशाब्दिक कथनों का प्रयोग करके भी हम उनको रीइंफोर्समेंट करते हैं, जैसे सिर हिला के सहमति देना, मुस्कुरा के सहमति देना। आप घटक जो है वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हैं। मैं यहाँ पे ज़्यादा घटक के बारे में नहीं बताऊंगा क्योंकि आपको घटक मैं पहले भी बहुत वीडियो में बता चुका हूँ। आप यहाँ पे घटक देख सकते हैं अच्छे से। उसके बाद हम प्रस्तुतिकरण लिखते हैं। इसमें हम तीन कॉलम बनाते हैं, एक क्रम संख्या का, दूसरा छात्र अध्यापक के कथन का और तीसरा छात्र छात्रा के कथन का। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी तथा तारों के समूह को क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर उसे सौरमंडल कहते हैं, तो हम कहेंगे गुड। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन करेंगे कि सौरमंडल का मुखिया कौन है, तो बच्चे बताएंगे सर सौरमंडल का मुखिया जो है वो सूर्य है, तो हम कहेंगे वेरी गुड, और उनके सही उत्तर को श्यामपट्ट पर भी लिखेंगे। उसके बाद हम तीसरा क्वेश्चन करेंगे कि हमारे सौरमंडल में कितने ग्रह हैं, तो बच्चे बताएंगे सर हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। हम कहेंगे सही उत्तर। उसके बाद उनके सही उत्तर को श्यामपट्ट पर भी लिखेंगे। हम सभी ग्रहों के नाम जो है श्यामपट्ट पर भी लिख देंगे। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो बच्चे बताएंगे सर बुध ग्रह है, तो हम कहेंगे अच्छा या सिर हिला के अपनी सहमति प्रकट करेंगे। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन करेंगे कि हमारे सौरमंडल में किस ग्रह पे जीवन है, तो बच्चे बताएंगे सर हमारे सौरमंडल के पृथ्वी ग्रह पर जीवन है। हम शाबाश कहेंगे या मुस्कुरा के सहमति प्रकट करेंगे। उसके बाद छठा क्वेश्चन करेंगे कि पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी जो है नीला रंग का दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे नीला ग्रह कहते हैं, क्योंकि इसके दो बटा तीन भाग पर पानी है। उसके बाद सातवां क्वेश्चन करेंगे कि पृथ्वी ग्रह के उपग्रह का क्या नाम है, तो बच्चे बताएंगे पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। हम कहेंगे करेक्ट आंसर, सही उत्तर। उसके बाद आठवां क्वेश्चन करेंगे कि पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा कितने दिन में पूरा करती है, तो बच्चे बताएंगे सर तीन सौ पैंसठ सही एक बटा चार दिन में।
इसमें क्या होता है कि अगर प्रकरण हमारा सौरमंडल है तो हम सौरमंडल से ही संबंधित बच्चों से क्वेश्चन करते हैं और बच्चे उसका सही जवाब देते हैं तो हम उनको रीइंफोर्समेंट प्रदान करते हैं, अच्छा, बहुत अच्छा आज शब्दों का प्रयोग करके। इसमें नकारात्मक शब्दों का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, हालांकि अध्यापक को नकारात्मक शब्दों का प्रयोग कम से कम करना चाहिए। उसके बाद निरीक्षण तालिका बनती है। इसमें कौशल के घटक और टैली चिन्ह लिखते हैं। जो निरीक्षक रहता है, जो पीछे बैठ के आपके मूल्यांकन करता है, आप जितने घटकों का प्रयोग किए रहते हैं उसके लिए सही या गलत का निशान लगाता है। अगर आप पहले घटक का प्रयोग किए हैं तो सही, अगर नहीं किए हैं तो गलत कर देगा। उसके बाद सुझाव आलोचना, अगर निरीक्षक को आपके शिक्षण में कुछ कमियां रहती हैं तो यहाँ पे अपने विचारों को व्यक्त करता है। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।